चलिए दोस्तों देखते हैं जनरल साइंस पार्ट सेकेंड वीडियो जिसमें आरो और ए आरो 2016 से लेके 2017 तक प्री प्लस मेंस की कुश्चन सामिल किया गया है तो चलिए हम पहला कुश्चन देखेंगे पहला कुश्चन है कि करनाल बंट रोग है ठीक है करनाल बंट रोग है किसका रोग है गयहूं फसल का है अपसंपी यहां फसल का करनाल बंट रोग है दूसरा कुश्चन है कि सही सुमलित है यहां पे सभी सही सुमलित है नत्रजन बिर्धी योंविकास फासपोरस जड़का व पर कौन सही सुमलत है तो पहला आपसन सही है थार्मोर रिजिस्टरений ऐलक्तेर्पमामेटर्ट ठीक है पहला सही है बाकि सुमलत नहीं अगला देखेंगे मैं पर और चौथा कुशिन है इस्ट्रेलाइट होता है यहाँ पे चौत्हरों कोशिंड की होता है इस्ट्डेलाइट क्या होता है तो अधिक उचाजी पर समताब मंडल में अस्ठापित वाय उर्पोत होती और अगला कुशन हैं दूसरा है साधारता उनकी टोक मार्क डिजाइन होती है वह बहुत अधिक तापकरम पर कार करते हैं तो इन में से कौन सा कथन सही है कौन सा आपसन सही है आपसन सी यहां पर सही है कि वल दो और तीन सही हो जाएगा अगला प्रस्ण देखिएगा पांच्वा प्रस्ण है पांच्वा है निम्लेखित में से कौन ट्रांजिस्टर का एक महत्पूर भाग है तो जर्मेनियम जो है ट्रांजिस्टर का एक महत्पूर भाग है कुशन अगला देखिए अगला है कि निम्लेखित कथनों पर विचार करना है यहां पर हमें पिचार करना है कथन है हलके रं अगला कुछिशन देखिएगा अगला है निमनिकित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पादन विकिया जाता है तो गिलेसराल का ठीक है गिलेसराल एक कर्मनिक योगिक है या सांद्र नाइट्रिक अम्ल यों सांध सलफ्यूरिक हमिक की उपस्तिती मैं नाइट्रो ग्लिसरीन बनाता है तो नाइट्रो ग्लिसरीन एक बिसफोटक पदार्त है जिसे नोबेल तेल भी कहा जाता अगला प्रश्टे है को इस न की लकड़ी की तीली पर पोटासियम क्लोरेट रेड लेट और एंटिमनी सलफाइट और गोंद का मिस्रण लगा जाता है ठीक है जो रगणने वाली जगा होती है तो अगला प्रश्ण है अगला है निमनिकित के सुद्ध रोक से थोड़ी नहीं है टिक है आपसन दी यहाँ पर हो जाए अगला कुशं देखेंगे हम इस नंबर ऑक साब के जहरीले बिस्तंत ठीक है सापके जहरीले बिस्तंत रूपांत्रित रूप हैं किसके रूप जंबिका दंत के अगला प्रश्ण है कुश्य नमर 12 12 देखिए मच्छरों के बारे में निमलेखित कत्रों पर विचार कीजिए किवल नर रक्त चूशते हैं किवल मादा रक्त चूशती है मादा पौधों का रस चूशती है मादा के पेच्छा नर के डैने बड़े होते हैं नर के पेच्छा मादा के डैने बड़े होते हैं इसमे है नर्ग के पैच्छा मादा के डैने बड़े होते हैं और अगला कुश्चन है कि सुची एक को सुची दो के साथ मिलान कीजिए सुची एक यह सभी सुमलित हैं तो पहला हड्डियों में उपस्तित योगिक है कैलसें साल फास्पेट के वज़ा से दूसरा है सिरका में उपस् पौधों की पत्तियों से अपना पौश्च प्राप्त करता है नीजे दियेगे कोट से सही उतर चुनना है तिसका आपसें डी सही था एस ही किन्तु आर गलत था ठीक है अगला है इसमें सही सुमलित है इसमें सभी सही सुमलित है केंद्री पर्यावलार आभियांत्र की पर यानि की cftRi मैसूर में है केंद्री आलू अनुसंदहान संस्थान इन की CPRI सिमलबिघ में है और केंद्री तंबाकू अनुसंदहा संस्थान से सी TRZ राजा मुंद्रीU में है ठीक है अगला प्रस्श consult देखेंगे हम है यहां पर अगला कुश्य देखेंगे कि यहां पर निम्लिखित पर से कौन सही सोमलित नहीं है जान रहता है हम यहां पर सोमलित नहीं ढोड़ना है तो इस्ट किन्डवन कैसीन दुख्धू प्रोटीन एलोवेरा आपृत भीजी घटपरड़ी परजीवी आपृत भीजी नही नाय्टूजनamente कमी को पूरा करने के लिए यह क्या करता है। केटो अपना सिकार बना लेتा है। यह प्रकास संसलेसर की किरिया दौर्दा भोजन तैयार करता है तो घटपरड़ी के फूल होते हैं या पूस्प होते हैं एक लिंगी और नियमित और निपल रहीत होते हैं न करना की अग्या देखिये यहां पर दिया है कि निम्लीखित है कौन सही Sohn सुम्लित नहीं है यहांपर प्रोटिन नहीं किया जा सकता है सेलोज स्टार्च प्रोटीन या फिर प्यवी चिसका सही कि एंसर होजाएगा और अगला प्राइज het ma passions सही नहीं सही सुमलित नहीं होग जो सही सुमलित नहीं है तो यहां पर जो सिनिवार होता होता है वह पारा से होता है तो यहां पर सही आपर से अगला प्रस्ट देखेगा तो समुद्री घास निम्लिखित तका मुख्य तथा महतपूर सुरूत किसका है और और अगला प्रश्ट है किनलीकित मुसे कौन सही सुमलित नहीं है यहाँ घुड़ना है कौन ऐसा है जो सही शुमलित नहीं है आप देखिए बिटामिन D सुखंडी यान क्यों क्यों क्योंकि भाई विटामिन ने एक कमे से रताओधी हो जाती है। और अगला प्रस्वन है कौन सा यूग में यहाँ पर भी हमें ऐसा ढूलना है जो यूग में शही समलित नहीं है। तो एस्प्रियन निश्चेतक का नहीं है आप सम्ची नहीं है आप आप संदेख लिजिएगा और अगला प्रस्न है कि मकडियोंदारा उत्पाधित रिसम क्या कहलाता है अगला कोश्चन है कोश्चन 26 है कि एक शामानने 70 किलोग्राम भारवाले ठीक है एक शामान एक सामान यहां पर सामान सतर किलोग्राम भारवाले बैस मनुसमें रक्त की कुल मात्रा लगभग कितनी होती है तो आप बताइए लगभग कितनी होती है लगभग 5,000 मिलिलीटर होती है और अगला प्रश्ण है कि निमलेखित में से कौन सा एंजाइम प्रोटीनों को एमिनों करता है तो कौन सा करता है पेपसिन करता है आप सब यहां पसे जाएगा पेपसिन है अगला प्रश्ण है कि अगला देखिएगा अगला प्रश्ण देखिए कि लाइफ हाई के संबन में लिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है मैं ऐसा कथन डोना जो सही नहीं है तो लाइफाई का विस्तित रूप लाइट फिडल्टी है यह कथन सही है भारत में लाइफाई का सफल परिछर 29 2018 को सूचना यों प्रसारण मंत्रा नहीं किया था यह भी सही है लाइफाई दौरा यहां अधारी चीपती है तो कौन सी है तो डायनमो है अनिकि आपसन सीह जाएगा और अगला प्रश्ण है क्यों कुष्ण 30 है कि प्रकास अंसलेशन प्रकिरिया के निम्रेलेखित में से किसकी उपस्तेती आवश्चक नहीं है तो अक्सीजन के उपस्तेती आवश्चक नहीं ह 31 कुष्चन जिवारू ठीक है जिवार भोजियों के संब्ध में कौन सा कथन सही है यहां पर हमें जिवार भोजी के संब्ध में हमें कथन कौन सा सही है पहला कथन दे रखा है जिवार भोजी बीशार होते हैं जो जिवारू को संकिमित करते हैं जिवार भोजू आनवनसिक अभियांतरी की में प्रियुक्त होते हैं नीचे दिएगे कूट से सही उतर चुनना है तो दोनों कथन सही है आप संद सी यहाँ पसे जाएगा एक और दो दोनों अगला कुश्चन है कि ताप के निम्लिखित में से किस पैमाने पर रिडात्मक मान नहीं होता है तो किस पर नह हुए आगला प्रस्ट कि यहां में यहां कि को सखने डिटाएगा हैं होती है कि वखे tv नीचे उम्साइक निम्ह Sólt हुआ देखना है तो कैल्री कैलोरी जो होती है ए वह ऊसमा कैलोरी मॉरत ऑल्हें स्टीक है जोन उसमा की है है जवकि अर्व उस्पास सिजर टीजिma तो यह आपका centigrade हो जाएगा कैलोरी जूल अर्ग यह सब क्या है उसमें की एक आई है और अगला प्रश्ण है यहां पर कुश्य नमर चौटिस कि निम्लिखित में से कौन सा यूग में सही सुमलित नहीं है हमें यहां पर ऐसे यूग ढूलना है जो सही सुमलित नहीं है तो अलसी और सूर्या यह यूग में गलत है यह सुमलित नहीं है ठीक है और अगला प्रश्ण है कि निम्लिखित में से कौन सा कौन सा यूव सही समलित नहीं है चपाकरना है घटपाड़ी और जलोधभिद यह आपशंदी सही समलित नहीं है अगला देखिएगा अगला है इन में से ऐढ़े फैसे कौन भीशाड़ु जनित रोग नहीं है तो छैए रोग से जो टीबी है वह आपका बिसार जनित रोग नहीं है और अगला कुश्चन है यहाँ पर देखे अगला है कि स्टेनलेस स्टील एक मिस्त्र धातू है जिसमें लोहे के साथ निमलखीत को मिलाते हैं क्या मिलाते हैं लोहे के साथ क्रोमियम मिलाते हैं आपसन भी यहाँ से जगा क्रोमियम और अगला प्रशन है दूर दृष्टी दोस में प्रतिविम निम्लिखित पर बनता है कहा पर बनता है तो रेटीना के पीछे बनता है आपसंसी सेव जाएगा और अगला प्रशन है कि निम्लिखित में से किसके लिए माध्यम आवस्यक नहीं है तो बीकिरान के लिए कोई भी माध्यम की आवस्चान नहीं होती है और अगला प्रश्चन है अगरा है कि निम्लखित में से कौन एक हरित ग्रीह गैस नहीं है तो हम यहाँ पर फोलना है यो हरित ग्रीह गैस नहीं है ख53 weaker हाउस गैस नहीं है ठीक है तो यहां पर जाएगा और अगला कुश्चन है बढ़ते हैं अगले कुश्चन तरफ उपरी वाय मंडल की ओजोन परत का छरड निमलिखित में से किसी से हो रहा है अगला प्रश्चन है नाभखी उर्जा का उप्योग प्राया कारक है किसका कारक है वाय पर दूसर का अगला प्रश्चन है कि निमलिखित में से कौन काच को गहरा नीला रंग परदान करता है तो कौन ऐसा है जो काच को गहरा नीला रंग परदान करता है कोबाल्ट आकसाइड यह हाप से जाएक और अगला प्रश्चन है DE LE compared सीपरियर एक गुड़े 10 के पावर माइनस 15 मीटर होता है ठीक है वन गुड़े 10 के पावर माइनस 15 मीटर होता है और अगला प्रश्ण है कि धोनी की प्रबलता को निमलेखित से मापी जाती है तो धोनी की प्रबलता किस से मापी जाती है आप लोग बताईए आयाम से मापी जाती है ठीक है अगला प्रश्ण है अगला है कि प्रतेक किरिया के लिए प्रतेक किरिया के लिए एक शमान और विपरीत प्रतेक किरिया होती है यह नियम दिया था यह नियम किस ने दिया था न्यूटन ने दिया था ठीक है और अगला प्रश्ण है कुश्चन नमबर 49 है कि निम्रिखित में से कौन सा एक विटामिन सूर की प्रकास की उपस्तिती में तचा बनाता है तो सब को पता है विटामिन D है और आज का लाश्ट कुश्चन है सही सुमलित है इसमें सभी सही सुमलित है हीरा जो है कार्बन है संगमरमर कैल्सियम है और रियस चीलिका और मारिक के जो हता है अलमूनियम आकसाइड होता है ठीक और अगर आप दोस्तों इसका जो है पीडियाफ चाहते हैं अगर पीडियाफ पराप्त करना चाहते हैं तो आप लोग हमें कमेंट में एक बार जरूर बताईएगा तो आप पीडियाफ प्रतान कर दिया जाएगा